हिंदू पंचांग के अनुसार श्री कृष्ण जन्माश्टमी हर साल बादर पदमाज के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को मनाई जाती है इस बार ये पावन अवसर अर्थार जन्माश्टमी 18 अगर 2022 को मनाई जाएगी इस बार की जन्माश्टमी पर कई योग बन रहे हैं ऐसे में कृष्टिन जन्वाश्टिमी की पूजा के दोरान कुछ सरल से उपाय करने मातर से बगतों पर भगवान श्री किष्टिन की विशेश आशिरवाद से युक्ती होगी वे हर प्रकार की मनों कामना पोड हो जाएगी बगवान श्री किरपा से बगतों के सबी दूर हो जाएंगे और उन्हें मनवान शित्फल की प्राप्ती भी होगी आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा ही जवर्तत उपाय के बारे में बताने वाले हैं जैसे करने से बगवान स्री कृष्टिन की आशिरवाद के साथ साथ आपके हर प्रकार की धन कमाने की जुन आपको उपाय बताने वाले हैं इस उपाय को करने से हरकी सिग्शे मेर में धन भार ने की बरकत होने लगती है दन खूब आने लगता है फुब पैसा कमाने लगते है जतना भी प्रैतन करते हैं उससे कई गूना हो कर आप ख़ल मिलने लगता है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके पने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बहुत इच्वर्दत जन कर देने वाले हैं घर के दर्वाजे पर डाल देए एक छोटी चीज गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता द जो लोग धन कमाने की इच्छा रखते हैं वे सभी व्यक्ति मातालक्ष्मी की पूजा तो आउश्य करते हैं ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो मातालक्ष्मी को प्रसना नहीं करना चाहता है या फिर ऐसा कौन व्यक्ति है जो धन कमाना नहीं चाहता ऐसा कौन है जो व्यक्ति अ कुछ गुपत उपायों को भी कर लेना चाहिए और अपने जीवन में अपनाना चाहिए ताकि आपके जीवन में कभी भी धनकी कोई हानी ना हो और हमेशा धनकी बरक्कत बनी रहे दोस्तों कमेंट बॉक्स में जय बजरंगोली लिखना ना बोले साथ ही साथ वीडियो को के लिए बहुत मैंन करता है दो मां चाहता है समरदी पने रहती है जा सिर्क दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो पयका दोस्तोन होग़ाइथ थाने लिए हम एक सहज़ने उपने से जम आपको फोला प्रचम fight match के लिए यह आगी आपको सुटा है कि कृपי अधर उल्यचानि यह उपैक को जानने तो दोस्तों माता लक्षमी को प्रसन करने के लिए किसी भी तिथी सुब मुहरत या वार क्या और सकता नहीं है सभी दिन सभी वार सभी मुहरत माता लक्षमी के ही है इसलिए दोस्तोसा HUPST इसी दिने कर सकते हैं लेकिंश दिन भी आप री उपाय करना चाहते थे उच्छ पूजा मंदर में जाएं और सभी तस्वीरों को और मूर्तियों को सवच्छ कपड़े से साफ सुत्रा करके पूंच ले और मंदर को साफ सवच्छ कर ले उसके बाद आप थोड़ी सी हल्दी लेकर उसमें पानी मिला लेने के बाद आप भगवान विश्णु को और माता लगा दें और छोते पर भी थोड़ा है लगा दें उसके बाद अपने मस्तक पर भी तिलग करें उसके बाद आपको दोस्तों दो प्लेट में नियारे की अ क्वंदर में आना जो दोस्तों आप मिश्टान और फल नहीं रख सकते हैं तो आप एक में मिस्ट्री और एक में गुड़ रखें गुड़ वाला जो है उसे भगवान विश्णु को लगाए और जो मिस्ट्री है वे माता लक्ष्मी को लगाएं इस प्रकार से भोग लगा लेने के बाद आप अपन ऐसे बीए जाए उसके बाद आप माता लक्ष्मी के सबसे प्रवापसाली मंत्र ओम श्रीष रियेनम है इस मंत्र का 108ं बार जाब करें कि इसम bullish नुद बार जाब होजाने के बाद आप 21 बार वश्णु वगवान के लिए समर्पित महामंत्र का जाब भी करें मंत्र है ओम नमो बगवते वासु देवाई मंत्र एक वाफ फिर सुन लें दोस्तों ओम नमो बगवते वासु देवाई और माता लक्षमी के लिए जो मंत्र है ओम श्री श्रीय नम है जिया दोस्तों यह छोटे-छोटे से मंत्र ह लेकि इनका प्रभाव बहुत बड़ा है दोस्तों आपने एक सो आठ और एकीस वाग की जम सक्या में जब कर ले उसके वाद दोस्तों आपको वे लोटा इसमें आपने जल गंगा जल और साथी साथ हल्दी में लाई है उसे लेकर जाएं और अपने घर के मुख्य दरवारे द खाली नहीं करना है थोड़ा सा बचा ले और इसे फिर अपने घर के अंदर भी शिड़काव करें इसे अपने घर में शिड़कने से सभी नकारत्मक उर्जाएं घर के बाहर निकल जाती है कोई नजर दोस्त या ग्रह कलेश संबंदी समश्या होती है तो वह भी शनवर में करती है और माता लक्ष्मी ऐसे घर में कभी वास महीं करती है जहां पर कलेश घर को करने लगती है और आपके घर को घंद वाश्या रखती है दोस्तो घर में चिणकाव कर देने के बार फोड़ा फोड़ा जल करके सबिसे दुद्ष्यों को उपर जलें और अन्त में अपने ऊपर भीस का थोड़ा सा चिणकाव करने दोस्तो ऐसा करने से माता लक्षमी और भगवान विश्मु का आशिरवाद आपको और आपके परिवार को प्राप्त होने रखता है दोस्तों आपको जानते ही हैं जहां माता लक्षमी का आशिरवाद प्राप्त होते ही आपके घर में तुरंती धन आने के सभी मार खुल जाते हैं आपको बहु प्तर जलका फिर्का बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों आज की इस वीडियो के वली इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देम एज़ाज धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जै बजरंग वली